Hello guys, welcome back to my channel Bansal Biology. आज का जो वीडियो है इसमें हम देखने वाले हैं RNA interference के बारे में। So let's get start with the lecture. RNA interference नाम से एक पता चल रहा है कि ऐसी कोई चीज जो आरएनए के साथ इंटरफेयर कर रही है। अगर हम यहाँ पर देखें आरएनए का फंक्शन क्या होता है, आरएनए का फंक्शन होता है कि वो ट्रांसलेशन चाहे और ट्रांसलेशन से वो प्रोटीन चाहे। अगर हम एमआरएनए की बात करें तो इसी प्रोसेस के साथ क्या किया जाता है, छेड़छाड़ की जाती है। अगर हम यहाँ पर देखें, यहाँ पर हम रेगुलेशन कर रहे हैं ट्रांसलेशन वाले प्रोसेस को। ट्रांसलेशन वाले प्रोसेस को रेगुलेट किया जा रहा है, यानी कि हम ट्रांसक्रिप्शन के बाद वाले प्रोसेस को रेगुलेट कर रहे हैं। तो RNA इंटरफेरेंस को हम पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल भी बोल सकते हैं, पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल रेगुलेशन। ऐसी रेगुलेशन जो कि एक बार एक बार ट्रांसक्रिप्शन होने के बाद हो रही है, क्योंकि we know that हमारे पास डीएनए होता है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, उसका ट्रांसक्रिप्शन होता है जिसकी वजह से एमआरएनए बना, और एमआरएनए का फिर ट्रांसलेशन होता है जिसकी वजह से प्रोटीन बनता है। तो ये वाला जो ट्रांसलेशन वाला प्रोसेस है इसके साथ हम इंटरफेयर करते हैं। यहाँ पर इंटरफेयर करने की जरूरत ही क्यों पड़ती है, जैसे कि अगर हमें किसी वायरल इन्फेक्शन से बचाना है तो वायरल इन्फेक्शन से बचाने के लिए हम क्या करेंगे, हम उस आ, हम वायरल का जो आरएनए है उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे, उसको ट्रांसलेट ही नहीं होने देंगे, जिसकी वजह से उसकी कॉपी ही नहीं बनेगी। तो उसके लिए हम RNA इंटरफेरेंस को यूज कर सकते हैं। या फिर अगर हम हमारी बॉडी में देखें, हमारी बॉडी में सेल्स होते हैं, अगर हम सेल्स देखें डिफरेंट टाइप के सेल्स है, जैसे कि मैं एक तरफ बोल देती हूँ, एक तरफ प्रेजेंट है स्किन सेल्स और एक तरफ प्रेजेंट है हमारे आई के सेल्स। दोनों बने तो सेम ही जीनोम से हुए हैं, दोनों के पास 46 क्रोमोसोम 46 क्रोमोसोम ही है, लेकिन ऐसा क्या है जो इन दोनों में डिफरेंस है, इनका इनका मेन रीजन होता है कि इन दोनों के पास डिफरेंट प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं। अब ये जो डिफरेंट प्रोटीन्स है वो डिफरेंट डिफरेंट रीजंस की वजह से हो सकते हैं, लेकिन उसका एक रीजन यहाँ पे RNA इंटरफेरेंस भी हो सकता है कि RNA इंटरफेरेंस की वजह से हमने आरएनए को ट्रांसलेट ही नहीं होने दिया, प्रोटीन ही बनने नहीं दिया, जिसकी वजह से स्किन सेल में कुछ स्पेसिफिक प्रोटीन्स नहीं बने या फिर आई सेल्स में कुछ स्पेसिफिक प्रोटीन्स नहीं बने। अब यहाँ पर अगर हम देखें ये प्रोसेस किस तरीके से चलता है RNA इंटरफेरेंस, तो RNA इंटरफेरेंस को दो तरीकों से किया जा सकता है। यहाँ पर दो आरएनए की मदद से हम कर सकते हैं, या तो हम इस कंडीशन में siRNA को यूज कर सकते हैं या फिर हम इन कंडीशन के लिए miRNA को यूज कर सकते हैं। दोनों में से किसी भी चीज को यूज किया जा सकता है। अगर हम S N S I R N A की बात करें तो siRNA होता है स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए और miRNA होता है माइक्रो आरएनए। तो ये क्या होता है, ये होता है स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए और यहाँ पर miRNA क्या होता है, माइक्रो आरएनए। आज की जो क्लास है इसमें हम siRNA के बारे में देखने वाले हैं। तो let's see किस तरीके से siRNA को यूज किया जाता है। अगर हम सबसे पहली बात देखें, siRNA जो है नेचुरली सेल में फॉर्म नहीं होता है। siRNA को हम क्या करते हैं, siRNA को हम बाहर से इंसर्ट कर सकते हैं। siRNA को भी इस तरीके से इंसर्ट नहीं किया जा सक-, जाता है। यहाँ पर क्या लिया जाएगा, यहाँ पर लिया जाएगा एक डबल स्ट्रैंडेड आरएनए।
इस तरीके से क्या लिया गया, एक डबल स्ट्रैंडेड आरएनए को यूज किया गया। ये जो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए है ये कहाँ चला गया, इसको हमने इंसर्ट कर दिया सेल में। एक बार जब डबल स्ट्रैंडेड आरएनए सेल में आ गया तो इसको क्या किया जाएगा, इसको ट्रिम किया जाएगा। इसको ट्रिम करने के लिए यहाँ पर एक प्रोटीन आता है जिसका नाम होता है डाइसर प्रोटीन। डाइसर प्रोटीन आके यहाँ पर क्या करने वाला है, इस डबल स्ट्रैंडेड आरएनए को ट्रिम करेगा और इस डबल स्ट्रैंडेड आरएनए से छोटा सा आरएनए बनाएगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ 21 न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट होंगे। तो यहाँ पर इससे हमारे पास क्या मिल जाएंगे, यहाँ पर इससे हमारे पास एक स्ट्रक्चर मिल जाएगा जिसके पास सिर्फ और सिर्फ 21 न्यूक्लियोटाइड प्रेजेंट होंगे। ये जो 21 न्यूक्लियोटाइड होते हैं इस वाले को हम क्या बोलेंगे, इस वाले स्ट्रक्चर को बोला जाएगा siRNA। अब इस siRNA को हम आगे यूज करेंगे। इस siRNA पे एक पूरा का पूरा कॉम्प्लेक्स आएगा जो भी इसके, जो कि इसके ऊपर आके बाइंड करेगा। उस कॉम्प्लेक्स का नाम होता है RISC complex. तो यहाँ पर इस तरीके से हमारे पास वंस अगेन क्या प्रेजेंट है, siRNA present है। इसके साथ यहाँ पर क्या अटैच है, डाइसर अटैच है। डाइसर के साथ यहाँ पर कौन आके अटैच हो गया, यहाँ पर एक कॉम्प्लेक्स आके अटैच हो गया जिसका नाम है RISC। Dicer जो होता है वो भी इस कॉम्प्लेक्स का हिस्सा होता है। ये जो कॉम्प्लेक्स है बहुत सारे प्रोटीन से बना होता है जो कि इस पूरे प्रोसेस में हेल्प करता है। RISC का मतलब क्या होता है, RNA induced silencing complex. तो यहां पर हमें क्या मिल गया, RNA induced silencing complex. Silencing complex जिसमें बहुत सारे प्रोटीन्स प्रेजेंट है, जिसमें से, अ, डाइसर भी होता है। डाइसर जो होता है वो आरएनएस थ्री फैमिली से बिलोंग करता है। ये किससे बिलोंग करेगा, आरएनएस थ्री फैमिली से बिलोंग करता है, जो कि आरएनए को, आरएनए को ट्रिमिंग करते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास ये जो siRNA है इसके दो स्ट्रैंड में से हमें सिर्फ एक ही स्ट्रैंड चाहिए, दूसरा स्ट्रैंड हमें नहीं चाहिए। तो यहाँ पर RISC क्या करेगा, एक स्ट्रैंड को यहाँ पर डिग्रेड कर देगा। यहाँ पर जो गाइड स्ट्रैंड होगा इसको तो हम आगे लेकर जाएंगे और गाइड स्ट्रैंड के साथ हम पूरी जो है चीज को कंटिन्यू रखेंगे। वहीं जो दूसरा स्ट्रैंड है उसको डिग्रेड कर दिया जाएगा क्योंकि वो हमारे किसी काम का नहीं है। तो यहाँ पर एंटी गाइड स्ट्रैंड को डिग्रेड कर दिया जाएगा, anti guide strand will be degraded. सिर्फ एक ही स्ट्रैंड हमें चाहिए, इसको RISC ने डिग्रेड कर दिया। और ये जो हमारे पास गाइड स्ट्रैंड है इसको अब हम आगे लेकर जाएंगे। इसके पास क्या क्या प्रेजेंट है, इसके पास RISC present है, जिसके पास डाइसर, डाइसर भी प्रेजेंट है, तो डाइसर भी इसका पार्ट होता है। इसी के साथ अगर हम यहाँ पर देखें, ये जो गाइड स्ट्रैंड है इसमें ये जो RISC है इसके पास एक स्पेसिफिक प्रोटीन भी प्रेजेंट होता है जिसको बोलते हैं आर्गोनॉट प्रोटीन। इसको क्या बोला जाता है, आर्गोनॉट प्रोटीन बोला जाता है। ये जो प्रोटीन है ये क्या, इसके पास कौन सी एक्टिविटी होती है, इसके पास एंडोन्यूक्लिएज एक्टिविटी होती है। एंडोन्यूक्लिएज एक्टिविटी का मतलब क्या है कि ये क्या कर सकता है, आरएनए को बीच में से कट कर सकता है। तो यहाँ पर किस तरीके से किया जाएगा, यहाँ पर किस तरीके से एमआरएनए को शांत किया जाएगा, इसके डिफरेंट तरीके हैं, जिसमें से हम पहला देखते हैं। अब पहली कंडीशन में क्या होगा, इस तरीके से हमारे पास एमआरएनए प्रेजेंट है। अब ये जो एमआरएनए जो है और ये जो siRNA का गाइड स्ट्रैंड है इसमें और एमआरएनए में कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस होंगे। तो यहाँ पर ये जो siRNA guide RNA ये इसके साथ क्या करेगा, इसके साथ कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस बना लेगा।
ये कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस बनने के बाद यहाँ पर जो ये एर्गोनॉट है ये जाके क्या करेगा, ये इस एम एमआरएनए को डिग्रेड कर देगा। ये जो एर्गोनॉट है यहाँ पे आके क्या कर देगा, Argonaute will degrade the mRNA. अगर यहाँ पर एमआरएनए डिग्रेड हो गया तो फिर तो कहानी खत्म हो गई, यहाँ पर कुछ बचेगा ही नहीं। एमआरएनए डिग्रेड हो गया तो कोई ट्रांसलेशन नहीं हो सकता। लेकिन ये कब होगा, जब siRNA का गाइड आरएनए और एमआरएनए जो है कंप्लीटली बेस पेयर करेंगे। ये सिर्फ तभी हो सकता है जब यहाँ पर इन दोनों के बीच में कंप्लीट बेस पेयर होगा। अगर यहाँ पर इनकम्प्लीट बेस पेयर हुआ, समझो यहाँ पर कंप्लीटली बेस पेयर नहीं हो पाया और मैं यहाँ पे बोल रही हूँ कि कैसी बेस पेयरिंग हुई, इनकम्प्लीट बेस पेयरिंग हुई। इनकम्प्लीट बेस पेयरिंग की कंडीशन में सिर्फ और सिर्फ क्या किया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर ट्रांसलेशन को स्टॉप किया जाएगा। यहाँ पर जो आरआईएससी है वो क्या नहीं होने देगा, वो ट्रांसलेशन नहीं होने देगा। यानी कि उसने क्या किया, उसने ट्रांसलेशन स्टॉप कर दी। लेकिन अगर कंप्लीटली बेस पेयरिंग हुई दोनों के बीच में तो यहाँ पर क्या कर दिया जाएगा, एमआरएनए को डिग्रेड ही कर दिया जाएगा। तो ये इस तरीके से दो तरीकों से यहाँ पर ये प्रोसेस किया जा सकता है। इसी के साथ साथ जब गाइड आरएनए और एंटी गाइड आरएनए बनता है और एंटी गाइड आरएनए को डिग्रेड किया जाता है तो इसके लिए क्या यूज किया जाता है, इसके लिए एटीपी यूज किया जाता है और एटीपी से ये पूरा प्रोसेस हो पाता है डिग्रेडेशन का। इसी के साथ साथ अगर हम यहाँ पर एक और प्रोसेस देखें जिस तरीके से कंट्रोल किया जाता है तो उसमें डीएनए को यूज किया जाता है। जैसे कि अगर हम यहाँ पे देखें हमारे पास इस तरीके से हमारा न्यूक्लियस प्रेजेंट है, हमें पता है अभी जो हमारे पास गाइड आरएनए है और उसके ऊपर जो आरआईएससी प्रेजेंट है ये सब कहाँ पे प्रेजेंट है, ये सब अभी प्रेजेंट है साइटोप्लाज्म में। अब यहाँ पर क्या किया जाएगा, अब यहाँ पर इसको यूज किया जाएगा किसके लिए, ट्रांसक्रिप्शन को ही रोकने के लिए। अगर हमने ट्रांसक्रिप्शन ही रोक लिया तो ट्रांसलेशन भी नहीं होगा। तो इस तरीके से यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, अंदर प्रेजेंट है डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। अब ये जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है ये किसके साथ कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, कुछ रीजन siRNA के साथ कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर इस तरीके से siRNA आ जाएगा, यहाँ पर इनके कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस की वजह से यहाँ पे आया और यहाँ पर ये आरआईएससी तो प्रेजेंट है। जब ये यहाँ पर आ जाता है तो आरआईएससी क्या करवाएगा, आरआईएससी यहाँ पर ये जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है इसकी क्रोमैटिन रीमॉडलिंग करवाएगा। क्रोमैटिन रीमॉडलिंग की वजह से क्या हो जाएगा, क्रोमैटिन रीमॉडलिंग की वजह से ये जो डीएनए है इसका ट्रांसक्रिप्शन ही नहीं हो पाएगा। यहाँ पर कुछ ऐसे प्रोटीन्स को रिक्रूट किया जाएगा जाकि जिसकी वजह से क्रोमैटिन रीमॉडलिंग हो जाए। जैसे कि यहाँ पर मिथाइलेशन वाले प्रोटीन्स को रख दिया जाएगा। अगर यहाँ पर मिथाइलेशन प्रोटीन, मिथाइलेशन वाले प्रोटीन्स को यहाँ पर ले आया गया तो यहाँ पर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए के जो हिस्टोन प्रोटीन्स है उनको क्या कर दिया जा सकता है, मिथाइलेशन, जिसकी वजह से हिस्टोन्स, हिस्टोन्स डीएनए से और टाइटली बाउंड हो जाएंगे और ट्रांसक्रिप्शन नहीं होगा। अगर यहाँ पर ट्रांसक्रिप्शन नहीं हुआ तो एमआरएनए नहीं बनेगा और एमआरएनए नहीं बनेगा तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर ट्रांसलेशन भी नहीं होगी। तो इस तरीके से भी तीन तरीके से आप रोक सकते हो। पहला कि आपने यहाँ पर क्या किया, डिग्रेड ही कर दिया एमआरएनए को, दूसरा कि आपने ट्रांसलेशन स्टॉप कर दिया और तीसरा आपने एमआरएनए को बनने ही नहीं दिया और ट्रांसक्रिप्शन ही रोक दी। I hope guys के लेक्चर आप लोग और thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe my channel and share this video with all your friends. Thank you so much guys, bye bye, take care.